आइस कैसे हैं आप लोग आज मैं आपको spinning का पुरा production कैसे निकालते हैं मैं आज वो आपको पुरा समझाओंगा चलते हैं स्टार्ट करते हैं आज मैं आपको यहां पर दिखा दे रहा हूं यह कार्डिंग ब्रेकर और आरस भी जो है इन तीनों का एक ही फार्मूले से हम लोग प्रोडक्शन निकाल सकते हैं तो फार्मूला आपका यह सिस्टी इंटू एट जो आपको सामने ही पूरा दे रहा है स्पीड एफिसेंसी परसेंटेज है 2.2 इंटू 840 इंटू हैं यह आपका फार्मूला ओक्या साट का मतलब होता अपना जैसे मीनट में आठ का मतलब 8 घंटेगा नहीं कि 8 घंड़े के पूरा हमार प्रोडक्शन आएगा स्टार्ट करते हैं कार्डिंग हो प्रेकर हो चाह इस तीनों का एक ही फार्मूला लगेगा इस ही है जैसे आपको पता होनी चाहिए मसीन की स्पीड कितनी चली है मैंने एक्जामपल में ले रखा है 160 एंप यह उसका हैं कितना पता होना चाहिए आपको 0.125 मैंने एक्जामपल में हैं के लिए आप प्रोड़क्शन कैसे निक जो भी कंपनी के थ्रू आपको दिया जाता है किसी कहीं कहीं पर 95 होता है कहीं 98 होता है तो मैंने यहां पर 98 इफिंस से ले लिया है और नीचे देखे 2.2 844 है जो अपना यहां पर हैंक है मैंने वापर पूट कर दिया ठीक है अगर आप यह मॉबाइल दोरा कैल्कुलेट कर करते हो तो इसका अपना आठ घंटे का 98 इफिसेंसी जो है प्रोडक्शन आपका आएगा 356 केजी यानिकि वन मसीन का 356 किलोग्रम आएगा अगर हम इसको एट से डिवाइट करेंगे तो हमारा एक घंटे में इतना प्रोडक्शन आएगा ओके अगर इसी में हम लोग 2 से अब इसके अलाव मैं आपको सिंपलेक्स का मेरे पास तो पेन निया इसके लिए तो मसीन में जो आपकी सिंपलेक्स मसीन चल लिए उसमें आपका जितना हैंक आया 8 घंडे का अगर production आपको निकलने तो 8 घंडे का हैंक उसमें कितना आया 9.36 आया या फिन 10.10 कुछ भी आया 8 घंडे का या फिन 2 घंडे का production निकाल तो 2.46 ऐसा कुछ आएगा काई तो जैसे हैंक है तो आपको 8 घंडे का production निकालना है तो मसीन को आप देखिए कि simplix में 8 घंडे का अपना है कितना आया तो आप जो हैंट और जो हैंक क्या बनाना है और नमबर आप स्पेंडल यानि कि एक सिंप्लेक्स मसीन में कितने स्पेंडल है एक सो साथ है तो यहां पर पूटिन करना है ठीक है याद रखना में जैसे आपका आठ घंटे का एक्जांपल में टेन आ गया तो टेन डिवाइडर बाइट टू पाइंटू इन्टू रोविं 95 से या जो भी एफिस्टन से आप रखना चाहते 98 से परसेंटेज मल्डिप्लाई करके आगे परसेंटेज लगा दीजेगा वह आपका आठ घंटे का जो भी अपनी काल आच्छेत आराम साह जागा ओके थैंक्यू सो मच अगर आपको कोई भी कमी लगती है तो आप मुझे क कमेंट करिए मैं उसको और अच्छी तरह आपको समझाओंगा थैंक्यू